हलो, गुड बॉर्निंग ओल अफ यू, सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, मैं विवेक कुमार, यूवी कंपेटिसंस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ, दोस्तों रोजाना की तरह मैं लेकर आजिरू, डेली करंटापेर्स जी के MCQ कोस्टन्स, मेरे प्यारे साथियों, आज 2 जुलाई, 2-4-9 के करंटापेर्स के हम बात करते हैं, साथिर डेली करंटापेर्स के लिए यदि आपने हमारा चैनल, यूवी कंपेटिसंस, सब्क्राइब नहीं किया है, यूवी कंपेटिसंस चैनल को सब्क्राइब करें, और सा कोस्टन्स, औब्यक्टिव टाइप कोस्टन्स और उनका विस्तार पूरों का अध्यान हमारे इस अध्याय में, हमारे इस वीडियो में और आने वाले वीडियो में करवाया जाता है, साथियो, इसके लावा राजस्तान जी के और मैकनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने के लिए आप अनेकेडमी जो एप है, उस पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, अनेकेडमी एप पर मैं आपका एजुकेटर हूँ, जो आपको बहुत अच्छे अच्छे लैसर्स मिलेंगे, बहुत अच्छे अच्छे कोर्स है, जो कि राजस्तान जी के और मैकनिकल इंजिनेरिंग से संब अच्छे अच्छे के लिए ट्राइब्स इंडिया का ट्राइब्स इंडिया और गोर ट्राइबल केमपेंग लॉंच किया गया है, अप्सने मुंबई, अप्सन बी न्यू डेली, नहीं दिली, अप्सन सी जैपुर, अप्सन डी एम्दाबाद, साथे जन्जातिय मंत्री ने जन्जातियों को हस्तसिल्प और प्राकरतिक उत्पादों के उप्योग को बढ़ावा देने के लिए, ट्राइब्स इंडिया द्वारा, ट्राइब्स इंडिया और गोर ट्राइबल केमपेंग लॉंच किया गया, और इस केमपेंग का जो लॉ एक राश्टे एक राशन कार्ड की योजना कब से सुरू की जाएगी option A 1 July से option B 11 July से option C 1 August से option D 31 July 31 July से सत्यों खाद्य मंत्री स्रीराम विलास पास्वान ने एक राश्टे एक राशन कार्ड की योजना सुरू की है वन नैसन वन राशन कार्ड यानि कि पूरे भारत देश में एक ही राशन कार्ड बनाया जाएगा यानि कि एक ही प्रकार का राशन कार्ड बनेगा और यह योजना एक जुलाई दोहर जार उननिस से लागो करती जई है तो इसका राशन कार्ड आंसर है ऑप्शन एफश जुलाई यानि कि एक जुलाई से next what is India's location on the basis of fancy money in Swiss bank Swiss bank को में उद्मियों के पैसे के आदार पर भारत देश का किस्तान कौन सा है option A 70, option B 24, option C 89, option D 88 साथि स्विस बैंक में जो उद्मियों का पैसा जमा है उसके अनुसार भारत ने एक इस्तान की बढ़त प्राप्त की है पिछले साल की बात की जाए तो पिछले साल भारत का जो इस्तान था वह तेतरवा था और इस बार भारत का इस्तान है चौट तरवा इसका राइट आंसर है option B 74 और सात्यों इस इस्तिती में यानि कि इस जो लिष्ट है उसमें जो सीर सिस्तान जो मिला है वह मिलाए UK को United Kingdom Next Who has approved their stride scheme to promote research culture in India भारत में अनुसंदान संस्कृति को बड़ावा देने के लिए stride योजना को किसने मंजूरी दी है Option A AICT All India Council for Technical Education B UGC University Grant Commission Option C CBSE Central Board of Secondary Education and DIASC Indian Institute of Science मेरे प्यारे साथियों भारत में अनुसंदान संस्कृति को बड़ावा देने के लिए stride योजना UGC University Grant Commission विश्वे विध्यालिय अनुदान आयुग ने शुरू किये तो इसका राय टाम स्वर है Option B UGC साथ योग बात की जाए कि stride क्या है तो stride का फुल फॉरम है वो क्या होता है आपको बता देते हैं तो stride का फुल फॉरम है Scheme for Transdisciplinary Research for India's Developing Economy Next How much extra charge will be closed on fund transfer through NEFT and RTGS system NEFT और RTGS system के माध्यम से fund transfer पर यानि कि money transfer अतिरिक के सुलक लगना कब से बंद हो जाएगा Option A 11th July Option B 21st July 21st July से Option C 1st August 1st से Option B 1st July 1st July से साथ यों अभी तक क्या system था कि जब हम NEFT या RTGS करते थे यानि कि ओनलाइन लेंदेन करते थे तो money यानि कि money transfer और fund transfer एक सुलक देना पड़ता था कुछ fee charge करना पड़ता था वह fee charge 1 July 2019 से पूर्णतिया खतम कर दिया जाएगा यानि कि zero सुलक लगेगा फिरी मैं आप money transfer कर सकते हैं NEFT के थो तो इसका right answer है option D 1st July 1 जुलाई से Next which state has declared the state butterfly of Tamil Yaman शिरोकोरा थाइस butterfly तमिल योमन शिरोकोरा थाइस तितली को राज्य तितली किस राज्ये ने गोशित किया है option A आंदर प्रदेश option B तमिल नाडू ने option C केरला option D न्यू डेलिग भारत देश के राज्ये तमिल नाडू ने तमिल योमन तितली को राज्ये तितली गोशित किया है तो इसका right answer है option B तमिल नाडू तमिल योमन तितली के बारे में यदी बात की जाए तो तमिल योमन जो तितली है वह तमिल मारवान के रुप में भी से जाना जाता है और जिसका आर्थ होता है योद्धा यानि कि तमिल मारवान मतलब होता है योद्धा और यह मुख्यत पाड़ी छेत्रों में पाई जाती है और तमिल नादू देश का पांच वा राज्ये है जिसने तमिल योमन तिętली परस्ट गार्ड बार्तिय तत रक्षक बलके 25 मानिदिशक के पदपर किसे न्यूक्ट किया गया है। औप्षने सुनिल नामभा, औप्षन भी राजिंदर सिंग, औप्षन सी के नतराजन, औप्षन दी वी के सिंग, और इसका राइट आंप्षवर एक के नतराजन, औप्षन सी इस राइट आंप्षवर के नतराजन, जिन्होंने राजिंदर सिंग का इस्तान ग्रहन किया है। नेक्स्ट, नेशनल डॉक्टरेट डे इस सलेपेटेड ओन एवरी इयर, राष्टिय चिकित्सक दिवास प्रतियक वर्ष मनाया जाता है, उप्सण ए 11 जुलाई 11 जुलाई से, उप्सण बे 21 जुलाई 21 जुलाई से, उप्सण C 1 अगस्ट 1 अगस्ट को, उप्सण D 1 वस्तु एम सेवाकर जी अगस्ट कबसे लागू किया गया था, उप्सन 11 जुलाई 2018, 11 जुलाई 2018 से, उप्सण D 1 जुलाई 2018, 1 जुलाई 2018 से, उप्सण D 13 जुलाई 2018, 13 जुलाई 2018 से, सात्यों देश बें गूड्स एंड सर्विसेश टैक्स वस्तुयम सेवाकर अधिनियम एक एक जुलाई 2018 से लागू किया गया था इसका राइट आप्सवर ऑप्सन भी फंच जुलाई 2018 और यह इसकी दूसरी बर्सी है यानि कि पहली बर्सी पर यह लॉंच किया दूसरी बर्स ही है साथ यह तहां जखा हमारा करेंट अपेर्स mcq यह आपको मारे वीडियो पसंद आते तो प्लीज लाइक कमेंट शेर और सब्क्राइब यूवी कंपेट्शन चैनल और साथी साथ हमें अनकेडमी इंस्टागराम और फेस्बूक और फोलो करना ना भूले साथ यह आप इसका पीडियो डाउनलोड करने का लिंक जो है इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा वह से आप इसका वीडियो भी डाउनलोड कर सकते हैं थैंक यू सो मच धन्यवाद आपका दिन सुभो